Hi everyone, welcome to this video. आज हम डिस्कस करेंगे MERN stack versus mobile development के बारे में। काफ़ी स्टूडेंट्स को डाउट रहता है कि MERN stack में अब सैचुरेशन आ गया है, काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है, सभी लोग MERN stack सीख रहे हैं, तो क्या MERN stack की जगह उन्हें mobile development करना चाहिए? Mobile development मतलब iOS development या Android development करना चाहिए, क्योंकि mobile development में ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, इसलिए सैचुरेशन भी नहीं है, तो शायद जॉब भी जल्दी लग जाएगी, इंटरव्यूज़ आसानी से क्लियर हो जाएंगे। तो ये सब कन्फ्यूज़न रहती है स्टूडेंट्स को। तो इस video में मैं डिटेल में कंपेयर करूंगा दोनों डोमेन्स को। एक अच्छा तरीका ये होगा कंपेयर करने का, सबसे पहले हम देखेंगे कि सैलरी एंड फ्यूचर ग्रोथ किस में ज़्यादा है, mobile development में फ्यूचर ग्रोथ अच्छी है या फिर MERN stack development में फ्यूचर ग्रोथ अच्छी है, जॉब ओपनिंग्स किस डोमेन में ज़्यादा अच्छी है, डिफिकल्टी वाइज कौन सा डोमेन ज़्यादा डिफिकल्ट है सीखने में, कौन सा डोमेन ज़्यादा ईजी है सीखने में, फ्लेक्सिबिलिटी किस डोमेन में ज़्यादा है। एंड हम हाइब्रिड फ्रेमवर्क्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि अगर आप mobile development सीख रहे हैं तो आपको React नेटिव, फ्लटर सीखना चाहिए या फिर प्रॉपर नेटिव डेवलपमेंट सीखना चाहिए। एंड लास्ट में मैं एक प्रोजेक्ट भी शेयर करूंगा, मतलब इस video में मैं एंड्रॉयड ऐप का एक प्रोजेक्ट बताऊंगा आपको, कोड को डिस्कस करेंगे, तो आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा कि अगर आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट या mobile development सीखेंगे तो क्या-क्या चैलेंजेस हो सकते हैं। देखो, मैं लास्ट सेवन ईयर से हूँ IT industry में। मैंने फ्रंट एंड में भी काम किया है, बैक एंड में भी काम किया है एंड मैंने mobile app development में भी काम किया है। Mobile development में मैंने एंड्रॉयड पे काम किया है। करंटली मैं माइक्रोसॉफ्ट में काम कर रहा हूँ। तो मैंने अपने एक्सपीरियंस में किस डोमेन में ज़्यादा ग्रोथ देखी है एंड किस डोमेन में आसानी से जॉब लग जाती है, मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगा। लास्ट में मैं आपको कंक्लूजन भी दूंगा, तो इसलिए आप video एंड तक ज़रूर देखना। हम फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे, लेटेस्ट ट्रेंड्स देखेंगे एंड हर एक पॉइंट को हम डिटेल में कवर करेंगे, इसलिए आप video स्किप मत करना, फिर चीज़ें अच्छे से समझ में नहीं आएंगी। इन दोनों डोमेन्स को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। Let's say एक स्टार्टअप है, उसका एक प्रोडक्ट है एंड वो उस प्रोडक्ट को मार्केट में सेल कर रहा है। वो प्रोडक्ट एक सर्विस भी हो सकती है या फिर एक फिजिकल प्रोडक्ट भी हो सकता है। तो सबसे पहले टेक्नोलॉजी साइड पे उसको फ्रंट एंड बनाना होगा और बैक एंड बनाना होगा। फ्रंट एंड में वो वेबसाइट बनाएगा, प्रोडक्ट की डिटेल शेयर करेगा, प्राइसिंग शेयर करेगा एंड पेमेंट एसडीकेस को इंप्लीमेंट करेगा। अकॉर्डिंगली वो बैक एंड भी इंप्लीमेंट करेगा। उसके बाद जब उसका प्रोडक्ट ग्रो करता है, जब उसको सेल आती है, तो वो एक मोबाइल ऐप बनाएगा। वो एंड्रॉयड के लिए, iOS के लिए एक ऐप बनाएगा। मोबाइल ऐप बनाने के लिए हमारे पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं। हम हाइब्रिड फ्रेमवर्क का यूज़ कर सकते हैं, जैसे React नेटिव, फ्लटर। उसमें क्या होता है कि एक ही बार हम कोड लिखते हैं तो वो एंड्रॉयड एंड iOS के लिए ऐप बना देता है। या फिर हम नेटिव डेवलपमेंट भी कर सकते हैं, मतलब एंड्रॉयड की ऐप अलग से बनाएंगे, iOS की ऐप अलग से बनाएंगे। तो अगर वो कंपनी नेटिव ऐप डेवलपमेंट करती है तो उसको मोबाइल ऐप के लिए दो टीम रखनी होगी, एंड्रॉयड के लिए अलग से टीम रखनी होगी, iOS के लिए अलग से टीम रखनी होगी, और ये दोनों ऐप सेम होंगी, मतलब सेम फीचर होंगे ऐप में, यूआई भी सेम होगा, फ्लोज भी सेम होंगे, स्क्रीन सेम होंगी। मतलब थोड़े बहुत डिफरेंसेस हो सकते हैं iOS and Android के यूएक्स डिफरेंट होंगे, बट मोस्टली ऐप की जो फंक्शनैलिटी होगी वो सेम होगी। तो उस ऑर्गेनाइजेशन को ऐसा लग सकता है कि प्रोडक्ट मैं एक बना रहा हूँ, मतलब ऐप मैं एक ही बना रहा हूँ, बट सैलरी मैं दो टीम्स को दे रहा हूँ, एंड्रॉयड टीम को भी सैलरी दे रहा हूँ, आईओएस टीम को भी सैलरी दे रहा हूँ। अगर web development की बात करें तो web development की एक ही टीम होगी, क्योंकि मैकबुक पे भी सेम वेबसाइट रन करेगी, विंडोज़ पे भी सेम ही वेबसाइट रन करेगी, तो फ्रंट एंड के लिए सेम टीम होगी, बैक एंड के लिए भी सेम ही टीम होगी, बट मोबाइल के लिए दो टीम्स होंगी। अगर कंपनी हाइब्रिड फ्रेमवर्क चूज़ करती है, जैसे React नेटिव, फ्लटर चूज़ करती है, तो प्रॉब्लम ये है कि हाइब्रिड फ्रेमवर्क्स की इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है, आपको लेटेस्ट फीचर्स नहीं मिलते हैं। अगर एंड्रॉयड में कोई नया फीचर आता है और वो फीचर आईओएस में नहीं है तो फिर आपके लिए डिफ़िकल्टी हो जाती है इंप्लीमेंट करना। तो इसलिए दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम में जो चीज़ें कॉमन है आप वो इंप्लीमेंट करते हैं, आप हर एक नए फीचर को यूज़ नहीं कर सकते हैं हाइब्रिड फ्रेमवर्क में, एंड ऐप की परफॉर्मेंस भी कम रहती है। तो इस केस में आपको क्या लगता है कि किस में ज़्यादा स्कोप है, web development में या बैकएंड डेवलपमेंट में ज़्यादा स्कोप है या फिर mobile development में ज़्यादा स्कोप है? जॉब ओपनिंग्स की बात करें तो ज़्यादा जॉब ओपनिंग्स आपको फुल स्टैक डेवलपमेंट में ही मिलेंगी, मतलब बैकएंड डेवलपमेंट या web development में मिलेंगी, क्योंकि हर एक कंपनी को मोबाइल ऐप नहीं बनानी होती। कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो सिर्फ वेबसाइट ही बनाती हैं, बैकएंड ही बनाती हैं, उनकी कोई भी मोबाइल ऐप नहीं होती है। एंड जो कंपनीज मोबाइल ऐप बना रही हैं उनका बैकएंड तो होगा ही, और काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि उनकी वेबसाइट भी होगी। तो मतलब front end and back end developer की जॉब्स हर एक टाइप की कंपनी में होंगी, मोबाइल डेवलपर की जॉब्स हर एक कंपनी में नहीं होंगी, स्पेसिफिक कंपनीज में ही होंगी जिनकी मोबाइल ऐप्स हैं, जिनका प्रोडक्ट मोबाइल ऐप से रेवेन्यू जनरेट करता है। अब एक बार लेटेस्ट ट्रेंड्स भी देख लेते हैं कि सैलरी किस में ज़्यादा है, करंटली जॉब ओपनिंग्स किस में ज़्यादा है, एंड उसके बाद मैं आपको अपना कंक्लूजन भी शेयर करूंगा, तो आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। अब एक बार जॉब ओपनिंग्स देख लेते हैं। मैं नौकरी डॉट कॉम में जॉब ओपनिंग्स देख रहा हूँ। पहले एंड्रॉयड डेवलपर की जॉब्स देख लेते हैं। जीरो से वन ईयर तक का एक्सपीरियंस मैंने सेलेक्ट किया तो around eight thousand plus job opening देखने को मिल रही है। सैलरी रेंज की बात करें तो थ्री से सिक्स लाख तक मोस्ट जॉब ओपनिंग्स मिल जाएंगी। टेन लाख की रेंज में भी काफ़ी अच्छी जॉब ओपनिंग्स आपको मिल जाएंगी एंड मोस्ट ओपनिंग्स आपको बेंगलोर में मिलेंगी। ये टाइम टू टाइम चेंज होती रहती हैं। जैसे अभी ये अराउंड एट थाउजेंड बता रहा है, हो सकता है जब आप चेक करें तो जॉब ओपनिंग ज़्यादा हो गई हो या कम हो गई हो। एक बार MERN stack की भी देख लेते हैं। तो सेम एक्सपीरियंस मैंने सेलेक्ट किया है, ज़ीरो से वन ईयर का एक्सपीरियंस सेलेक्ट किया है, तो यहाँ पर नाइन थाउजेंड प्लस जॉब ओपनिंग मिल रही हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि MERN में आपको जॉब ओपनिंग ज़्यादा मिलेंगी बिकॉज ऑलमोस्ट सभी कंपनी का एटलीस्ट या तो बैक एंड होगा या तो फ्रंट एंड होगा। अगेन सैलरी रेंज की बात करें तो थ्री से सिक्स लाख की रेंज में ज़्यादा ओपनिंग मिलेंगी, टेन लाख की रेंज में भी ओपनिंग मिल जाएंगी। यहाँ पर भी मोस्ट जॉब ओपनिंग्स बेंगलोर में ही मिलेंगी आपको। तो जैसे आप देख रहे हो कि जॉब ओपनिंग्स में या इनिशियल सैलरी में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एक बार ग्लास डोर में भी सैलरीज को कंपेयर कर लेते हैं। एज एन एंड्रॉयड डेवलपर आप फोर टू टेन लाख का पैकेज अर्न कर रहे होंगे एंड ऑन एन एवरेज आप सिक्स लाख का पैकेज अर्न कर रहे होंगे। MERN डेवलपमेंट में आप थ्री टू सेवन लाख का पैकेज अर्न कर रहे होंगे एंड ऑन एन एवरेज आप फोर लाख का पैकेज अर्न कर रहे होंगे। ग्लास डोर में ये थोड़ा सा कम दिखा रहा है, बट इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। जब आप एज अ fresher अप्लाई करेंगे, जॉब क्रैक करेंगे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा सैलरी में। बट जब आपके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होगा, उसके बाद आपकी क्या सैलरी होगी, फिर डिफरेंस आ सकता है। जॉब ओपनिंग्स में भी डिफरेंस आएगा एंड सैलरी में भी डिफरेंस आएगा। अगर फिर से यहाँ पे नौकरी में देखें और फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस सेलेक्ट करें तो एंड्रॉयड में आपको 47,000 प्लस जॉब ओपनिंग मिल जाएंगी। यहीं पर अगर MERN stack development की बात करें तो अराउंड 49,000 प्लस जॉब ओपनिंग मिल जाएंगी। बट मैं अभी आपको ये कह रहा हूँ कि ये MERN stack की जो ओपनिंग्स हैं ये गलत हैं, आपको इससे भी कहीं ज़्यादा जॉब ओपनिंग मिलेगी अगर आपके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होगा। आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे MERN stack development में with five years of experience आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जॉब ओपनिंग होगी। अब मैं आपको अपना कंक्लूजन देता हूँ। ये मेरा एक ओपिनियन है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप भी रिसर्च करना, अपने फ्रेंड से डिस्कस करना एंड फिर डिसाइड करना। मेरा सेवन प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है IT industry में एंड उस एक्सपीरियंस का मैं आपको क्रक्स बता रहा हूँ इसमें। एंड ये एक सही कंक्लूजन होगा, ऐसा नहीं होगा कि एंड में मैं आपको बताऊंगा कि दोनों अपनी जगह अच्छे हैं, दोनों में से कोई भी एक चूज़ कर लो। मुझे अगर चूज़ करना होगा तो मैं इन दोनों में से एक ही डोमेन चूज़ करूँगा। आप ये कंक्लूजन पूरा देखना तो फिर आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। मैं आपको एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ बताता हूँ। डॉक्टर एंड डेंटिस्ट में क्या डिफरेंस होता है? क्या डेंटिस्ट भी एक फुल फ्लेज डॉक्टर है? आप इस एग्जाम्पल को एक बार याद रखना। स्टार्टिंग में मैंने आपको वीडियो में बताया था कि एक अच्छा तरीका क्या होगा कंपैरिजन का, तो हम उन्हीं पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे एंड फिर डिसाइड करेंगे। सबसे पहले जब हमने जॉब्स की बात की तो हमने देखा कि MERN में ज़्यादा जॉब्स हैं, मोबाइल में कम जॉब्स हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि हर एक कंपनी का एटलीस्ट बैकएंड होगा एंड मोस्टली सभी कंपनीज का फ्रंट एंड भी होगा, मतलब वेबसाइट भी होगी। बट सभी कंपनीज की मोबाइल ऐप हो ये मैंडेटरी नहीं है। जैसे कुछ कंपनीज हैं जिनकी मोबाइल ऐप नहीं है, फॉर एग्जांपल गिट लैब की मोबाइल ऐप नहीं है, गिट हब की मोबाइल ऐप है बट उसका इतना ज़्यादा यूज़ नहीं है। इवन विकीपीडिया की भी मोबाइल ऐप है बट उसका भी इतना ज़्यादा यूज़ नहीं है। और ये काफ़ी बड़ी कंपनीज हैं, इसलिए सभी कंपनीज़ की मोबाइल ऐप होती हैं ऐसा ज़रूरी नहीं है। इवन अगर कंपनीज मोबाइल ऐप रखती हैं तो उनके पास काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। वो React नेटिव का यूज़ कर सकते हैं, फ्लटर का यूज़ कर सकते हैं या प्रॉपर नेटिव डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो जिनको एक अच्छी मोबाइल ऐप बनानी है, ऑप्टिमाइज्ड ऐप होनी चाहिए, परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए, वो नेटिव का यूज़ करेंगे। और जिनका इतना ज़्यादा काम नहीं है मोबाइल ऐप पे या फिर एक अर्ली स्टेज स्टार्टअप है, वो React नेटिव एंड फ्लटर का यूज़ करेंगे। हाइब्रिड फ्रेमवर्क्स आपको फ्रीलांसिंग में भी हेल्प कर सकते हैं क्योंकि एक ही बार आप कोड लिखोगे एंड दोनों प्लेटफॉर्म के लिए ऐप बन जाएगी। नेटिव के लिए या तो आप एंड्रॉयड अलग से सीखोगे या फिर आईओएस अलग से सीखोगे, तो दोनों में से एक ही सीखोगे आप, दोनों नहीं सीख सकते because दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। कोडिंग लैंग्वेज डिफरेंट है, आर्किटेक्चर ही डिफरेंट है, कंसेप्ट भी डिफरेंट है। आईओएस के लिए आपको मैकबुक भी चाहिए होगा। आप विंडोज़ के लैपटॉप में या लिनक्स में नहीं कर सकते। एंड्रॉयड आप किसी में भी कर सकते हो, आप विंडोज़ में कर सकते हो, लिनक्स में कर सकते हो, इवन मैकबुक में भी कर सकते हो। अब अगर सैलरी की बात करें तो सेम ही है ऑलमोस्ट। MERN में आपको on an average six L P A का पैकेज मिल जाएगा एंड मोबाइल में भी आपको सिमिलर ही मिलेगा, सिक्स से सेवन एल पी ए का पैकेज आपको मिल जाएगा, ऑलमोस्ट सेम ही है। बट मैंने जैसे आपको बताया था मोबाइल में दो टीम्स होंगी, एंड्रॉयड की टीम होगी, आईओएस की टीम होगी। एंड्रॉयड को भी सिक्स लाख का पैकेज कंपनी पे कर रही होगी और आईओएस को भी सिक्स लाख का पैकेज कंपनी पे कर रही होगी। यहाँ पर एक ही टीम को कंपनी पे कर रही होगी। तो आपको ये बात समझ में आ रही है कि कंपनी के लिए मोबाइल डेवलपमेंट काफ़ी कॉस्टली पड़ जाता है, क्योंकि ऐप सेम रहती है बट टीम डिफरेंट रहती है। यहाँ पर अगर web development की एक टीम होगी या बैकएंड डेवलपमेंट की एक टीम होगी तो ये एक ही टीम होगी जो web development कर रही है, जो बैकएंड डेवलपमेंट कर रही है उसकी भी एक ही टीम होगी। ये मैं जनरली आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि एक ही टीम होती है। जैसे बैकएंड में हो सकता है कि पेमेंट के लिए एक टीम हो, फिर यूज़र मैनेजमेंट के लिए एक और टीम हो, फिर एनालिटिक्स के लिए एक और टीम हो, मतलब अलग अलग टीम हो सकती हैं। सिमिलरली ऐप में भी पेमेंट के लिए एक अलग टीम होगी, होम पेज के लिए दूसरी टीम होगी, सेटिंग पेज के लिए थर्ड टीम होगी, तो मल्टीपल टीम होंगी। बट मैं ये कह रहा हूँ कि पेमेंट के लिए अगर एक टीम होगी तो उसमें एंड्रॉयड की एक टीम होगी और आईओएस की एक टीम होगी। होम पेज में भी सिमिलरली एंड्रॉयड की एक टीम होगी और आईओएस की एक टीम होगी। यहाँ पर पेमेंट की एक ही टीम होगी, यूज़र डेटा की एक ही टीम होगी, एनालिटिक्स की एक ही टीम होगी। इसीलिए मोबाइल डेवलपमेंट कॉस्टली पड़ता है कंपनी को। वही कंपनीज मोबाइल डेवलपमेंट में जाती हैं जिनकी ऐप से काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू आता है। जिनको एक सिंपल सी ऐप चाहिए, ज़्यादा रेवेन्यू नहीं है, वो फिर React नेटिव का यूज़ करते हैं, उससे एक ही टीम में वो ऐप बना लेते हैं। अब अगर डिफ़िकल्टी की बात करें तो MERN के केस में आप जावास्क्रिप्ट सीखेंगे, आप React सीखेंगे एंड आप Express सीखेंगे बैकएंड के लिए। Node.js एक रन टाइम इन्वायरमेंट है तो वो आप यूज़ कर ही रहे होंगे MERN डेवलपमेंट में। डेटाबेस के लिए आप MongoDB यूज़ करेंगे। मोबाइल डेवलपमेंट की बात करें, लेट से अगर हम एंड्रॉयड की बात करें तो एंड्रॉयड के केस में आपको कॉटलिन सीखनी होगी। जितनी भी आप ऐप्स बनाते हैं वो अब कॉटलिन में ही बनती हैं। आप जावा नहीं सीखेंगे, आप कॉटलिन सीखेंगे। कॉटलिन के बाद आपको एंड्रॉयड फ्रेमवर्क सीखना होगा, क्योंकि एंड्रॉयड डेवलपमेंट एक फ्रंट एंड डेवलपमेंट में आएगा। आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट में बैक एंड डेवलपमेंट नहीं कर रहे होंगे। MERN stack में फ्रंट एंड भी आएगा, बैक एंड भी आएगा, तो इसीलिए एंड्रॉयड में बैक एंड स्टैक कुछ भी नहीं है, तो आपको सिर्फ एंड्रॉयड फ्रेमवर्क ही सीखना है। उसके बाद आप प्ले स्टोर में कैसे ऐप को अपलोड करते हैं, कैसे एनालिटिक्स देखते हैं, वो भी सीख सकते हो, फायरबेस सीख सकते हो। तो ये आसान ही है, इतना डिफिकल्ट नहीं है इसमें। मेजर पार्ट जो है इसका वो है एंड्रॉयड फ्रेमवर्क। MERN stack के केस में जावास्क्रिप्ट आप यूज़ करोगे, जावास्क्रिप्ट आपको इजी लगेगी करने में। जावास्क्रिप्ट या React एंड जो Express लाइब्रेरीज हैं ये लाइट वेट हैं, तो इसलिए आप लो कॉन्फ़िग लैपटॉप में भी आसानी से डेवलपमेंट सीख सकते हो। एंड्रॉयड की बात करें तो कॉटलिन आपको थोड़ी सी डिफ़िकल्ट लग सकती है सीखने में, एंड जो एंड्रॉयड फ्रेमवर्क है वो आपको डिफ़िकल्ट लग सकता है। इस फ्रेमवर्क में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आ जाती हैं। लास्ट में मैं आपको कोड बेस भी दिखाऊंगा एंड्रॉयड फ्रेमवर्क का, तो उससे आपको काफ़ी अच्छा आइडिया लग जाएगा। अब एंड्रॉयड में और भी चैलेंजेस हैं। जो फ्रेमवर्क है वो काफ़ी ज़्यादा रैम यूज़ करता है, काफ़ी रिसोर्सेज यूज़ करता है, तो आपको हाई कॉन्फ़िग वाला लैपटॉप लेना होगा। अब एंड्रॉयड में कुछ और चैलेंजेस भी हैं। जो एंड्रॉयड फ्रेमवर्क है वो काफ़ी जल्दी चेंज होता है, मतलब हर एक साल एक नया एंड्रॉयड वर्जन आता है, तो इसीलिए आपको ऐप भी उसके अकॉर्डिंग अपडेट करनी होती है। कई बार क्या होता है, जब नया वर्जन आता है तो आपकी जो ऐप होती है उस नए एंड्रॉयड वर्जन पे चलती नहीं है ठीक से, क्रैशेस आने लगते हैं, बग्स आने लगते हैं, तो आपको हमेशा अपनी ऐप को अपडेट करते रहना होता है, ये मैंडेटरी होता है आपके लिए। एंड्रॉयड में आपको काफ़ी ज़्यादा डिवाइसेस मिल जाएंगी, सैमसंग की डिवाइसेस हैं, वन प्लस की डिवाइसेस हैं, और भी कितनी सारी कंपनीज़ की डिवाइसेस हैं। अब इन सब डिवाइसेस के स्क्रीन साइज़ अलग हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन अलग है, किसी में एंड्रॉयड 11 चल रहा है, किसी में एंड्रॉयड 14 चल रहा है। तो आप जो ऐप बना रहे हैं वो हर एक एंड्रॉयड में सपोर्ट होनी चाहिए, हर एक डिवाइस में ठीक से चलनी चाहिए। तो ये भी एक चैलेंजिंग टास्क होता है। कई बार क्या होता है, कुछ क्रैश आता है वो डिवाइस स्पेसिफिक होता है, मतलब हो सकता है एंड्रॉयड 11 में आपकी ऐप क्रैश कर रही हो बट एंड्रॉयड 14 में ठीक से चल रही हो, या फिर सैमसंग की डिवाइसेस में कुछ क्रैश आ रहा हो बट बाकी डिवाइसेस में ठीक से चल रही हो। तो इस टाइप के इश्यूज आपको ऐप में काफ़ी ज़्यादा आते हैं, उनके लिए आपको रेगुलरली फिक्सेस करने होते हैं। तो ये भी एक चैलेंजिंग टास्क है। एंड्रॉयड में ऐप अपडेट्स भी स्लो होते हैं बिकॉज आप प्ले स्टोर के थ्रू ऐप अपडेट कर रहे हैं, आपको पहले बिल्ड बनाना होगा, उसके बाद आप उसको प्ले स्टोर में अपलोड करेंगे, फिर आप स्टेज्ड मैनर में रोल आउट करेंगे। एंड यूज़र के पास भी एक चॉइस होती है कि वो ऐप अपडेट कर रहा है या नहीं कर रहा है। लेट से अगर आपकी ऐप में कुछ क्रैश है, आपने ऐप अपडेट भी कर दिया, अगर यूज़र अपडेट नहीं करता है तो वो क्रैश आता रहेगा ऐप में। जब भी आप एंड्रॉयड की ऐप बना रहे हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है कि ऐप में क्रैश ना आए, हर एक टाइप की डिवाइस में ऐप ठीक से चले, हर एक एंड्रॉयड वर्जन में ठीक से चले, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है। MERN stack के केस में वर्जन का कोई इशू नहीं होता, React अपडेट होता रहता है टाइम टू टाइम, तो उसके अकॉर्डिंग आप नए फीचर्स ऐड करते हो, बट डिवाइस स्पेसिफिक इश्यूज नहीं आते हैं। अपडेट्स भी फास्ट होते हैं क्योंकि आप एक बार वेबसाइट डिप्लॉय कर देते हो तो यूज़र को लेटेस्ट वेबसाइट ही दिखती है। बैकएंड जब आप डिप्लॉय कर दोगे तो लेटेस्ट बैकएंड ही यूज़ होगा। ऐसा नहीं है कि यूज़र को वेबसाइट मैनुअली अपडेट करनी पड़ रही है या फिर एपीआई वर्जन मैनुअली चेंज करना पड़ रहा है, इंस्टेंट अपडेट यूज़र को मिल जाता है। एंड्रॉयड में प्ले स्टोर होता है, आईओएस में ऐप स्टोर होता है, तो app store and play store भी आपसे पेमेंट लेते हैं। जब आप ऐप अपलोड कर रहे हैं, आप अकाउंट बना रहे हैं, तो उसके लिए आपको पेमेंट करना होता है।
ऐप स्टोर ईयरली पेमेंट लेता है। लेट से आपके ऐप में कुछ सर्विसेज हैं जिसके लिए यूज़र पे कर रहा है, तो उस पेमेंट का कमीशन भी आप गूगल या एप्पल को कंट्रीब्यूट करते हो। तो इसलिए कुछ कंपनीज क्या कर रही हैं कि पेमेंट के लिए वो वेबसाइट में रीडायरेक्ट कर जाती हैं, या फिर वो ऐप में अलाउ ही नहीं करती पेमेंट के लिए। वो कहते हैं कि पेमेंट करनी है तो आप वेबसाइट विजिट करो। फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो MERN के केस में आप फ्रंट एंड डेवलपमेंट भी सीखोगे, बैक एंड डेवलपमेंट भी सीखोगे। एंड जैसे मैंने आपको बताया था कि with five years of experience आपके पास काफ़ी ज़्यादा जॉब ओपनिंग होंगी। तो अब समझते हैं ऐसा मैं क्यों कह रहा था। जब आप बैक एंड डेवलपमेंट कर रहे हो तो आपके पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन होते हैं। आप जावा में कर सकते हो, आप जावास्क्रिप्ट में कर सकते हो, पाइथन में कर सकते हो, गोलैंग में कर सकते हो। तो जब आपके पास एक्सपीरियंस होता है तो आपको कंसेप्ट्स अच्छे से आ जाते हैं। आपको पता है कि सिस्टम डिज़ाइन कैसे करते हैं, स्कीमा कैसे बनाते हैं, कौन सा आर्किटेक्चर यूज़ करना है, टेस्टिंग कैसे करते हैं। तो बैकएंड के कंसेप्ट्स की आपको नॉलेज हो जाती है, तो आप बैकएंड मल्टीपल कोडिंग लैंग्वेज में आसानी से कर लेते हो। मतलब जब आपके पास एक्सपीरियंस होगा, आप बैकएंड डेवलपमेंट के लिए अप्लाई करोगे तो हो सकता है कुछ कंपनीज जावा में बैकएंड डेवलपमेंट कर रही होंगी, कुछ कंपनीज पाइथन में कर रही होंगी, बट आपने जावास्क्रिप्ट में किया होगा, आपको कंसेप्ट्स अच्छे से आते होंगे, तो आप इन कंपनीज में भी अप्लाई कर सकते हो। आप इंटरव्यू में डीएसए के राउंड दे सकते हो, सिस्टम डिज़ाइन के राउंड दे सकते हो। तो कोडिंग लैंग्वेज आपके लिए बॉटलनेक नहीं है। काफ़ी सारे बैकएंड डेवलपर्स ऐसे हैं जिन्होंने मल्टीपल कोडिंग लैंग्वेजेस पे काम किया है। एक्सपीरियंस के साथ आपको मल्टीपल कोडिंग लैंग्वेज सीखनी होती है, एक कोडिंग लैंग्वेज में आप रिस्ट्रिक्ट नहीं रहते हो। बट फ्रंट एंड में आप React ही यूज़ कर रहे होगे, जावास्क्रिप्ट के साथ आप टाइपस्क्रिप्ट सीख सकते हो, बट फ्रंट एंड में जावास्क्रिप्ट ही यूज़ होती है, कोई और कोडिंग लैंग्वेज यूज़ नहीं होती। एंड्रॉयड के केस में आप कॉटलिन सीखोगे एंड विद एक्सपीरियंस आप React नेटिव भी सीख सकते हो, फ्लटर भी सीख सकते हो, बट ये तीनों स्टैक जो हैं वो फ्रंट एंड डेवलपमेंट में ही आते हैं। एंड जैसे मैंने आपको बताया था कि एंड्रॉयड फ्रेमवर्क भी अपने आप में काफ़ी वास्ट है, तो इतना ईजी नहीं होता पैरेलल में आप React नेटिव भी सीख लो, फ्लटर भी सीख लो, क्योंकि कंसेप्ट डिफरेंट हो जाते हैं। फ्लटर के डिफरेंट कंसेप्ट्स हैं, React नेटिव के डिफरेंट कंसेप्ट्स हैं एंड नेटिव एंड्रॉयड डेवलपमेंट के अलग से कंसेप्ट्स हैं। तो इसीलिए आप एक ही स्टैक अच्छे से सीखते हो। स्टार्टिंग में मैंने आपको डॉक्टर वर्सेस डेंटिस्ट की एक एग्जांपल दी थी। तो देखो, जो बैक एंड डेवलपमेंट है वो कोर कोडिंग डेवलपमेंट में आती है, उसमें आप चैलेंजिंग प्रॉब्लम सॉल्व करते हो। फ्रंट एंड डेवलपमेंट काफ़ी ईजी मानी जाती है बिकॉज उसमें आप बटन्स बना रहे हो, स्क्रीन बना रहे हो, बैकग्राउंड कलर दे रहे हो, मतलब यही सब काम कर रहे हो आप। इसीलिए फ्रंट एंड डेवलपर्स की जो सैलरी होती है, ग्रोथ होती है, वो इतनी ज़्यादा नहीं होती compare to back end developers. And back end developers की जॉब ओपनिंग्स भी ज़्यादा मिल जाएंगी आपको because back end development complex होता है। जितना कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट होगा उतना कॉम्प्लेक्स उसका बैक एंड होगा, इसलिए मल्टीपल टीम्स रखनी पड़ती हैं कंपनी को। देखो, मुझे अगर चूज़ करना होगा तो मैं MERN stack को चूज़ करूंगा because MERN development easy है सीखने में। मैं front end and back end सीख लूँगा। एंड जैसे मैंने आपको बताया बैक एंड में काफ़ी अच्छा स्कोप है। विद एक्सपीरियंस अगर मैं मल्टीपल कोडिंग लैंग्वेज सीख लेता हूँ तो मैं काफ़ी ज़्यादा कंपनीज में अप्लाई कर सकता हूँ। बैक एंड में मैं कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स में वर्क करूँगा। फ्रंट एंड में मेजरली यूआई एंड स्क्रीन्स ही डेवलप करनी होती हैं, बट बैक एंड में हम प्रैक्टिकल्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, ऑप्टिमाइजेशंस पे वर्क करते हैं, तो इंटरेस्टिंग वर्क होता है बैक एंड डेवलपमेंट का। एंड्रॉयड डेवलपमेंट का हमें एक बेनिफिट ज़रूर रहता है, जैसे मैंने आपको बताया कि एंड्रॉयड डेवलपमेंट थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो अगर आप एंड्रॉयड अच्छे से सीख लेते हो तो आपके लिए कंपटीशन कम हो जाएगा, मतलब आप ईजिली इंटरव्यू क्रैक कर लोगे। जॉब ओपनिंग्स कम है तो हो सकता है आपको इंटरव्यू कॉल्स भी कम आए, बट जब भी आप इंटरव्यू के लिए अपीयर होगे तो आपके लिए जॉब क्रैक करना आसान हो जाएगा। देखो अभी काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स परेशान हो रहे हैं कि कौन सा स्टैक चूज़ करें, कौन सी कोडिंग लैंग्वेज में ज़्यादा जॉब्स हैं, तो अभी मार्केट में इन्वेस्टमेंट कम है, इसीलिए freshers की जॉब ओपनिंग कम है। हमने नौकरी में भी देखा था कि with five years of experience काफ़ी ज़्यादा जॉब ओपनिंग थी, बट freshers के लिए बहुत कम थी। तो आप जो स्टैक कर रहे हो आप उसे कंप्लीट करना, उस पर सैंपल प्रोजेक्ट्स बनाना, जैसे ही इन्वेस्टमेंट आएगी मार्केट में, जॉब ओपनिंग्स होंगी, तो आपको भी इंटरव्यू कॉल्स आने लग जाएंगे। I hope आपने इस वीडियो में कुछ नया सीखा होगा। अगर आपके कुछ डाउट्स हैं तो ज़रूर कमेंट करना। अभी तक अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe भी कर लेना। अब मैं आपको जल्दी से एंड्रॉयड फ्रेमवर्क का कोड बेस भी दिखा देता हूँ, उससे आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा। ये मैंने एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन किया है एंड एक सैम्पल ऐप बनाई है। एक बार ऐप को रन करके देखते हैं। तो जैसे आप देख रहे हो ये एमुलेटर रन हो रहा है साथ में, एक सेकंड लगे हैं ऐप को बिल्ड होने में। काफ़ी छोटी ऐप है इसलिए जल्दी बिल्ड हो गई है, बट बड़े प्रोजेक्ट्स टू से थ्री आवर्स भी लेते हैं बिल्ड करने में। अगर फ्रेश बिल्ड हो रहे हो तो कई बार फोर आवर्स भी ले लेते हैं। इस ऐप में दो ही स्क्रीन्स हैं, पहले लिस्ट स्क्रीन है, उसके बाद एक डिटेल स्क्रीन है। अब कोड बेस चेक करें तो यहाँ पर मैंने स्क्रीन बनाई है, ये मेन स्क्रीन है ऐप की एंड ये डिटेल स्क्रीन है। दोनों स्क्रीन एक्टिविटी हैं, हम फ्रेगमेंट भी यूज़ कर सकते हैं। बिजनेस लॉजिक के लिए हम व्यू मॉडल यूज़ करते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने लिस्ट स्क्रीन का व्यू मॉडल बनाया है। डेटा फैच करने के लिए मैं रेपो का यूज़ कर रहा हूँ। नेटवर्क लेयर भी मैंने अलग से इम्प्लीमेंट की है। ये एपीआई कॉल मैं कर रहा हूँ डेटा फैच करने के लिए। मैं डैगर का भी यूज़ कर रहा हूँ डिपेंडेंसी इंजेक्शन के लिए। रिसाइकलर व्यू मैंने बनाया है लिस्ट दिखाने के लिए। तो ये बहुत ही सिंपल सी ऐप है एंड्रॉयड की। इस ऐप में ज़्यादा लॉजिक नहीं है, मैं नोटिफिकेशंस का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, डेटाबेस का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, किसी भी सर्विस का यूज़ नहीं हो रहा है, तो भी आप देख रहे हो काफ़ी ज़्यादा फाइल्स हैं एंड काफ़ी कंसेप्ट्स यूज़ हो रहे हैं इसमें। M V V M architecture use हो रहा है, रिसाइकलर व्यू यूज़ हो रहा है, डैगर यूज़ हो रहा है। यू आई मैंने एक्स एम एल में ही बनाया है, जेट पैक कंपोज का यूज़ नहीं किया है, बट करंटली अभी सब कंपनीज जेट पैक कंपोज में शिफ्ट हो रही हैं। तो जब आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीखेंगे तो ये बेसिक्स में ही आएगा, उसके बाद आपको और भी कंसेप्ट सीखने होंगे। आप बताना अगर आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट में इंटरेस्टेड हो तो मैं उसके रिलेटेड भी एक कोर्स बनाऊंगा, आप ज़रूर कमेंट कर देना। अब एक बार परफॉर्मेंस देख लेते हैं इसकी। यहाँ पर मैंने टास्क मैनेजर को ओपन किया है तो आप देख रहे हो एंड्रॉयड स्टूडियो अराउंड 2.3 जीबी की रैम यूज़ कर रहा है। पैरेलल में मैंने वी एस कोड को भी ओपन किया है, ये सिर्फ अराउंड 300 एम बी की रैम यूज़ कर रहा है। तो इससे आपको एक अच्छा आइडिया लग गया होगा कि एंड्रॉयड फ्रेमवर्क कितना ज़्यादा हैवी होता है। एंड्रॉयड के साथ आप देख रहे हो जावा प्लेटफॉर्म लाइब्रेरी भी रन हो रही है, ये एमुलेटर रन हो रहा है जो 1.7 जीबी की रैम यूज़ कर रहा है। तो अगर तीनों प्रोसेसेस को ऐड करें अराउंड 4.5 जीबी की रैम यूज़ हो रही है। अगर आप इस प्रोजेक्ट के बारे में सीखना चाहते हो स्टेप बाय स्टेप तो आप ज़रूर कमेंट करना। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना।